स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। तो अगर आप ITI कर रहे हैं या आप ITI पास आउट हो चुके हैं, अपीयरिंग में हैं, तो भी आपके लिए एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आई हुई है, बहुत अच्छी वैकेंसी आई हुई है। राजस्थान स्टेट से बिलोंग करती है वैकेंसी। यहाँ पे आप देखेंगे जयपुर विद्युत वितरण वितरण निगम लिमिटेड, जिसको हम JVVNL भी बोलते हैं, इसमें वैकेंसी आई हुई है टेक्निकल हेल्पर थ्री की, जो इसमें पोस्ट है यहाँ पे आप देख सकते हैं टी एच थ्री यानी ग्रेड थ्री की इसमें वैकेंसी है और पूरी तरह से परमानेंट जॉब है, किसी भी तरह की अप्रेंटिस या टेम्प्रोरी जॉब नहीं है। तो पूरी डिटेल में हम लोग देखने वाले हैं कितनी वैकेंसी है, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, कैसे अप्लाई करना है, कितनी है एप्लीकेशन फ़ीस और क्या है सिलेक्शन प्रोसीजर और योग्यता, वो सब कुछ देखेंगे। इस नोटिफिकेशन को हम डाउनलोड कर लेते हैं। तब तक आप चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, जिससे और लोगों तक भी ये वीडियो पहुंच जाए। और चैनल को आप सब्सक्राइब किए रहेंगे, जैसे ये फॉर्म भरना स्टार्ट होगा, फॉर्म ध्यान दीजिए नौ फेब से भरना स्टार्ट होगा, तो हम आपको इसको फॉर्म भरने की भी वीडियो डिटेल में लेके आ जाएंगे, क्योंकि ये राजस्थान स्टेट की है तो इसमें थोड़ा सा प्रोसेस अलग रहता है फॉर्म भरने का, उस पर भी हम वीडियो बना देंगे। पूरी डिटेल में पहले नोटिफिकेशन को समझ लेते हैं, आप कैसे कैसे और कहाँ से हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो ये है इसका ऑफिशियल डिटेल्ड नोटिफिकेशन। यहाँ पे आप देखेंगे जयपुर विद्युत वितरण निगम लिमिटेड का। यहाँ पे अगर देखेंगे किसकी है, टेक्निकल हेल्पर थ्री की वैकेंसी है। ध्यान दीजिए चार फरवरी दो हज़ार बाईस को नोटिफिकेशन निकल के आया है। अब इसमें आप देखेंगे तो वैकेंसी कई जगहों पे है, जो name of company and area of operation, उसके अकॉर्डिंग अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो एक तो आपको मिलता है जयपुर विद्युत वितरण निगम लिमिटेड, एक मिलता है अजमेर विद्युत वितरण निगम लिमिटेड और एक मिलता है जोधपुर विद्युत वितरण निगम लिमिटेड। इन तीनों जगहों पे वैकेंसीज है जिनका एरिया ऑफ ऑपरेशन ये रहेगा, जहाँ की आपको कहीं भी पोस्टिंग मिल सकती है सिलेक्शन होने के बाद। इसके बाद डिटेल आप अगर वैकेंसी की बात करेंगे तो वैकेंसी बहुत ज़्यादा है। एक होता है टीएसपी एरिया, एक होता है नॉन टीएसपी। तो जो non TSP area, TSP area क्या है, आपके जो राजस्थान के कुछ स्टेट कुछ जगहें हैं वो टीएसपी एरिया में आते हैं, तो उसके लिए सिर्फ ये लोग अप्लाई कर सकते हैं। नॉन टीएसपी में अगर आप आउट ऑफ राजस्थान हैं, किसी अदर स्टेट से या राजस्थान के नॉन टीएसपी एरिया से बिलोंग करते हैं, तो आपको यहाँ पे अप्लाई करना है। इसमें आप देखेंगे JVVNL में एक हज़ार पैंतीस पोस्ट है और JDVNL में जो जोधपुर वाला नहीं है वहाँ पे है तीन सौ सत्तर। टोटल आपको चौदह सौ पाँच पोस्ट देखने को मिल जाएगी। और आप टीएसपी एरिया के लिए देखेंगे तो आपको यहाँ पे एक सौ सात पोस्ट देखने को मिल जाएगी। ध्यान दीजिए, इसके बाद यहाँ पे हम लोग चलते हैं नंबर ऑफ वैकेंसी, ये घटाई या बढ़ाई जा सकती हैं, ये ऐसा इसमें लिखा हुआ है। इसके लिए कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन एक होगा, कॉमन कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन होगा, उसके बेसिस पे आपका जो है सिलेक्शन किया जाएगा। कास्ट सर्टिफिकेट रिजर्वेशन अगर आपको चाहिए एस सी एस टी या ओ बी सी, यहाँ ध्यान दीजिए आप अगर राजस्थान से बिलोंग करते हैं तभी आपको यहाँ पे रिजर्वेशन मिलता है। अगर आप किसी अदर स्टेट से हैं तो अदर स्टेट हमेशा दूसरे स्टेट में जब अप्लाई करते हैं तो वो अनरिजर्व में ही काउंट किए जाते हैं, तो आपको कोई भी कास्ट सर्टिफिकेट लगाने की वहाँ पे ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप लगाएंगे तब भी आपको उसका एडवांटेज नहीं मिलेगा। तो ये चीज़ आप ध्यान दीजिए। ऑल इंडिया के लिए वैकेंसी है, ऐसा नहीं सिर्फ राजस्थान के कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं। नीचे अगर हम यहाँ पे आ जाएँ तो यहाँ बात कर लें इसकी, स्पोर्ट कोटा है, इसको भी आप नोटिफिकेशन देख सकते हैं। अगर स्पोर्ट कोटा आपके पास है इंडिया में आप या राजस्थान के किसी स्टेट को आप रिप्रेजेंट करते हैं तो आप यहाँ पे स्पोर्ट कोटा में भी आपको रिजर्वेशन मिल सकता है। अब सबसे पहले यहाँ बात कर लें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में क्या है, आपके पास सेकेंडरी मतलब आप हाई स्कूल पास होने चाहिए राजस्थान बोर्ड से, सीबीएसई बोर्ड से या किसी भी इक्विवेलेंट मतलब किसी अदर स्टेट बोर्ड से भी आप पास हैं, अलॉन्ग विद साथ में आपके पास ITI होना चाहिए एनसीवीटी या एससीवीटी में, या अगर आप एनसीवीटी एससीवीटी से ITI नहीं है, आपने टेंथ के बाद अप्रेंटिसशिप किया, आपके पास एनएसी सर्टिफिकेट है, नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट है, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। किस ट्रेड में, इलेक्ट्रीशियन ट्रेड है, लाइनमैन है, एसबीए है, वायरमैन है और पावर इलेक्ट्रीशियन, इन सब ट्रेड में अगर आपके पास है ITI, एनसीवीटी, एससीवीटी या अप्रेंटिसशिप तो आप यहाँ पे अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं। ध्यान दीजिए, इसके साथ ही साथ यहाँ पे एक चीज़ और बताया गया है कि अगर आपने कई बार होता है आप आर्मी या नेवी में है, एयरफोर्स में, वहाँ से आपने कोई डिप्लोमा या ITI का सर्टिफिकेट लिया हुआ है, उस केस में वो तभी मान्य होगा जब आपका वो डिप्लोमा जो होगा ये will only be considered equivalent qualification, सिर्फ उसको कंसीडर किया जाएगा, उसको ITI या ये सब उसको नहीं माना जाएगा। ठीक है, इसके साथ ही साथ एज की बात कर लें तो एज को यहाँ पे थोड़ा सा ये कंसीडर किया गया कि आपको एक एक दो हज़ार तेईस को, ठीक है, अट्ठाईस साल से ज़्यादा, अट्ठारह साल मिनिमम एज कितनी, अट्ठारह साल होनी चाहिए और यहाँ पे अट्ठाईस साल। ठीक है, तो एक एक दो हज़ार तेईस यहाँ पे कंसीडर किया गया, जबकि वैकेंसी बाईस में आई है, लेकिन वो ज्वाइनिंग बाद में आपको हो सकता है मिलेगी, इस वजह से इसमें थोड़ा सा ये डेट बाद की रखी गई है। एक साल आपका यहाँ पे प्रोबेशन पीरियड भी दो साल रहने वाला है। ठीक है, इसके साथ ही साथ यहाँ बात कर लें फिजिकल फिटनेस भी आपकी ज़रूरी होगी। और यहाँ पे सैलरी की बात कर लें, सैलरी यहाँ आप देखेंगे क्या है, जो प्रोबेशन पीरियड है उसके बीच में आपको कितनी मिलेगी, जो कि आपका होगा दो साल का। प्रोबेशन पीरियड कितना है, दो साल का, उसमें आपको तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये मिलेंगे as a stipend as a salary. Then आप जब परमानेंट हो जाते हो तो आपको उन्नीस हज़ार दो सौ रुपये पर मंथ प्लस जो भी और अलाउंसेस होंगे वो आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं। ठीक, सिलेक्शन प्रोसीजर की बात करें तो इसमें रिटन एग्जाम पे सिलेक्शन होगा। जो पहला वाला आपका पहला टेस्ट है इसमें क्या होगा, हंड्रेड क्वेश्चंस होंगे, ये सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का है, इसको आपको क्वालिफाई करना है। ठीक, प्री एंड मेन एग्जाम होगा। तो प्री एग्जाम क्या होगा, देखिए सिर्फ स्क्रीनिंग एंड शॉर्ट लिस्टिंग के लिए है। जो मेन एग्जाम होगा उसके बेसिस पे आपकी मेरिट बनाई जाएगी। प्री एग्जाम की अगर यहाँ पे बात कर लें, प्री एग्जाम में आपको मिलेंगे एलिमेंट्री मैथ और जनरल साइंस से दस क्वेश्चन, करंट अफेयर से पैंतीस क्वेश्चन होंगे, जो कि आपके कहाँ से होंगे, ज्योग्राफी, नेचुरल रिसोर्सेज, ये सब, ये सिर्फ कल्चर ऑफ राजस्थान, इन सब के क्वेश्चन होंगे पैंतीस नंबर। ठीक है, पैंतीस एंड दस, ये कितने, पैंतालीस क्वेश्चन हो गए। इसके साथ ही साथ आपको पाँच क्वेश्चन मिलने वाला है करंट अफेयर, ज्योग्राफी, ये पूरा आपको all over India and world का पाँच क्वेश्चन मिलेगा। देन टेक्निकल नॉलेज जो आपका ITI वाला फील्ड है उसका टेक्निकल नॉलेज का होगा पचास क्वेश्चन, मीन्स पचास नॉन टेक एंड पचास टेक्निकल के आपके क्वेश्चन होने वाले हैं। ध्यान दीजिए, किसी भी तरह की कोई नेगेटिव मार्किंग इसमें नहीं है। ठीक, इसके बाद अगर मेन एग्जाम की बात करें, मेन एग्जाम दो पार्ट में होगा आपका। मेन एग्जाम में भी पार्ट ए जो होगा आपका जनरल अवेयरनेस होगा, जिसमें पाँच क्वेश्चन, पाँच क्वेश्चन, तीस एंड दस, और पार्ट बी जो होगा वो पूरे पूरे सौ क्वेश्चन का होगा आपका। टोटल आपके डेढ़ सौ क्वेश्चन होंगे। ठीक, टाइम होगा आपका कितना, दो घंटे का। ठीक, ये आपका पूरी तरह से टेक्निकल होगा। डेढ़ सौ क्वेश्चन आपको दो घंटे में, यानी एक सौ बीस मिनट में डेढ़ सौ क्वेश्चन आपको करने रहेंगे। ध्यान दीजिए। इसके बाद अगर यहाँ पे बात करें, question paper phase one and phase two दोनों में होगा। प्री एंड मेन सेल भी किसके ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस होंगे आपके। इसके बाद जो आपका क्वेश्चन पेपर का लैंग्वेज होगा इंग्लिश हिंदी दोनों में होगा। अगर आपको और भी कोई कंफ्यूजन होता है, प्रिंटिंग एरर होती है, तो इंग्लिश को आप करेंगे, वो सारे एग्जाम्स में आपका होता ही है। यहाँ देखिए कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं, जो कि हम पहले ही बता चुके हैं आपको। इसके साथ ही साथ आप यहाँ पे अगर बात करें सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन जो बनेंगे, सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन आपको उदयपुर मिल जाएगा, जयपुर मिल जाएगा, कोटा मिल जाएगा, अजमेर मिल जाएगा, जोधपुर, बीकानेर, ठीक, इसी तरह श्री गंगानगर, हनुमानगढ़, सीकर, अलवर, ये सारे आपको क्या मिल जाएंगे, एग्जामिनेशन सेंटर मिल जाएंगे। मतलब राजस्थान के बाहर आपको एग्जामिनेशन सेंटर नहीं मिलने वाला है। एग्जामिनेशन जो है सिर्फ ऑनलाइन मोड में ही कंडक्ट कराए जाएंगे। कॉल लेटर आपका उसका आ जाएगा। चॉइस ऑफ सेंटर एक बार आपके आपने सेलेक्ट कर ली, उसके बाद वो फाइनल हो जाएगी, वो बदली नहीं जा सकती है। ठीक, इसी के साथ साथ अगर यहाँ पे बात करें एप्लीकेशन फ़ी अगर आप देखेंगे, अनरिजर्व कैटेगरी की जो फीस है, अगर आपकी फैमिली इनकम ढाई लाख से क्या है, if annual income if of family ढाई लाख से या ज़्यादा है या ढाई लाख है तो आपको बारह सौ रुपये देना इंक्लूडिंग जीएसटी। अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी में आपके एनुअल इनकम ढाई लाख से कम है या S C S T O B C इन सब कैटेगरी में तो आपको एक हज़ार रुपये फीस देनी है। अगर आप अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आप जनरल में ही काउंट किए जाएंगे, आपको बारह सौ रुपये यहाँ पे फीस, एप्लीकेशन फ़ीस देनी पड़ेगी। डेट की बात करें, नौ तारीख से फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगा, अट्ठाईस फरवरी उसकी लास्ट डेट होगी। जैसे ही फॉर्म भरना स्टार्ट होगा हम उस पर भी एक डिटेल्ड वीडियो आपका बना देंगे। अगर आप राजस्थान से बिलोंग करते हैं और आपकी फैमिली इनकम ढाई लाख से कम है, आप एक हज़ार जमा करते हैं तो आपको इसका भी जो है इनकम सर्टिफिकेट वहाँ पे आपको देना पड़ेगा। इसके साथ साथ यहाँ पे बात कर लें पेमेंट ऑफ फीस आप ऑनलाइन मोड में कर सकते हैं। पूरी डिटेल में हम इसका ज़रूर वीडियो बना देंगे। आप लोग चैनल पर सब्सक्राइब किए रहेंगे तो आपको यहाँ पे मिल जाया करेगी सारी अपडेट, फॉर्म भरने का प्रोसीजर से लेके सब कुछ। डेट याद रखिए, नौ फरवरी से फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगा, अट्ठाईस फरवरी लास्ट डेट होगी। एंड यहाँ पे application through no other mode will be accepted, ये तीन वेबसाइट्स हैं, आपको यहीं से भरना है। ठीक है, J V V N L, A V V N L या J D V V N L, यहीं से आपको फॉर्म भरना है, अदरवाइज आपका फॉर्म एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। तो यही वेबसाइट है, इन्हीं ऑफिशियल वेबसाइट से आपको फॉर्म भरना है। यहाँ पे आप अगर देखेंगे पूरा प्रोसेस, कैंडिडेट को अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करना है। अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करने के बाद आपको अपनी सारी डिटेल्स फिल करनी है। ठीक है, ईमेल पे या एसएमएस पे एक पासवर्ड जाएगा, उसको आपको सेंड किया जाएगा, उसको भी आपको देख लेना, रजिस्ट्रेशन नंबर। देन आपको डॉक्यूमेंट्स क्या क्या रखने हैं यहाँ पे देख लें।
डॉक्यूमेंट्स आपको क्या क्या रखने होंगे, फोटोग्राफ रखना होगा, जो फोटोग्राफ होगा आपका रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ होना चाहिए, उसमें फ़ोटो का प्रॉपर इसमें दिया हुआ है कैसा होना चाहिए, आप स्ट्रेट देखते रहें, ऐसा तिरछा या साइड की फ़ोटो नहीं लगानी है। सिग्नेचर की इमेज आपको अपलोड करनी पड़ेगी। इसके बाद आपको एक हैंड रिटन डिक्लेरेशन दिया गया है यहाँ पे, इसको आपको एक पेज पे अपने हाथ से खुद से लिखना है इस वाले पोर्शन को, ठीक है। ये जितना लिखा है ना, इस पोर्शन को पूरा क्या करना है, लिखना है। और इसके बाद इसकी फ़ोटो, इसको कैपिटल लेटर में नहीं लिखना, अपनी हैंड राइटिंग में लिखना है। फिर इसकी एक फ़ोटो लेनी है, ठीक है, जेपीजी है उसमें, एंड इसका साइज ये रखना है मैक्सिमम हंड्रेड के बी की। इस फोटो को भी आपको क्या करना है, वहाँ पे अपलोड करना है, ठीक है। इसको भी आपको क्या कर देना है, वहाँ पे अपलोड करना है। इसको अपलोड करने के बाद उसको, इसको भी आप वहाँ अपलोड करेंगे। देन आपके क्या है, फोटोग्राफ, सिग्नेचर एंड ये सारा अपलोड होने के बाद ये यहाँ पे प्रोसीजर दिया कैसे उसको क्लिक करके अपलोड करना है, आप लोग कर लेंगे, बहुत होशियार हैं आप लोग। इसके बाद आप नीचे देखेंगे, यहाँ हो गया, जैसे सारा कुछ आपका कंप्लीट हो जाएगा, आपको एक प्रिंट आउट एंड रिसीप्ट मिल जाएगा, उसको आप रख लीजिए। बाद में इसका आपको ज़रूरत पड़ सकता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन टाइम में। These documents will be required at the time of document verification. सारे डॉक्यूमेंट्स आपको रख लेने हैं। देन आपको कॉल लेटर जो आएगा उसको ईमेल और एसएमएस के माध्यम से आपको सूचना दी जाएगी, आपको वहाँ पे डाउनलोड कर लेना है कॉल लेटर। देन आपको जब कॉल लेटर लेके साथ में आपको पैन कार्ड, पासपोर्ट या परमानेंट ड्राइविंग लाइसेंस जो भी आईडी प्रूफ आपको लेके एग्जाम देने जाना होगा। देन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन टाइम पे आपके पास, अब यहाँ ध्यान दीजिए, आप अगर अपीयरिंग में थे, ठीक है, अपीयरिंग में आपने मान लीजिए भरा हुआ है फॉर्म, लेकिन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम तक आपका रिजल्ट आ जाना चाहिए, आप पास होने चाहिए, तभी आप एलिजिबल रहेंगे। यहाँ पे at the time of document verification आपको ये सारे डॉक्यूमेंट्स जो हैं ओरिजिनल वहाँ पे दिखाने पड़ेंगे जो कि आपने अपलोड किए हैं। तो ये एक अच्छी वैकेंसी आई, उम्मीद करते हैं जो अपडेट आपको हमने दी समझ में आई होगी। कोई भी और डाउट आपका रहता है तो आप जरूर कमेंट करके हमसे पूछ लीजिएगा, और जैसे इसका फॉर्म भरा जाने लगेगा हम उस पर भी आपको डिटेल्ड वीडियो बना के बता देंगे इसी चैनल पे, Tech Study ITI पे। आप सब्सक्राइब कर सकते हैं हमें। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक भी कीजिएगा। आप हमें टेलीग्राम पे भी Tech Study ITI सर्च करके ज्वाइन कर सकते हैं, या डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दी है वहाँ से भी ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे भी हम कोई भी डॉक्यूमेंट आता है, पीडीएफ आता है, अपडेट आती है तो उसको हम यूट्यूब के अलावा वहाँ पे भी शेयर करते रहते हैं। Thank you very much.